यदा यदा हि धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत, अभ्युत्थानं धर्मस्य तदात्मानं सृजाम्यहम्। इस श्लोक से कोई भी अनजान नहीं है। आप जानते हैं, ये हमारी Bhagvat Geeta का बहुत ही लोकप्रिय श्लोक है। Bhagvat Geeta, जिसको हम नॉर्मल भाषा में गीता भी कहते हैं, और यह हिंदू धर्म का एक महाकाव्य है। इसको वेद व्यास ने लिखा है, जो कि अठारह अध्याय में लिखा हुआ है और इसमें सात सौ श्लोक हैं। ये वेद व्यास द्वारा संस्कृत भाषा में लिखा गया था। यह महाकाव्य हमारी पुरानी संस्कृति, प्रणाली, परंपराओं से इतना भरपूर है कि इसको देखते हुए हमारी केंद्र सरकार ने यह एक पॉलिसी एन ई पी के नाम से नेशन यानी कि नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के तहत ये फैसला लिया कि गवर्नमेंट अब syllabus में as a text book six से छः से सॉरी छः से बारह कक्षा के छात्रों को इसको कंपलसरी कर देगी as a text book syllabus में ऐड कर देगी मतलब। तो ताकि हमारी जो आ, आने वाली जनरेशन है वो हमारे पुराने संस्कृति के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जान सके। और यह जो Bhagvat Geeta है एज ए syllabus में एज ए टेक्स्ट बुक सबसे पहले गुजरात ने दो हज़ार बाईस में, सत्रह मार्च दो हज़ार बाईस में घोषणा कर दी थी कि हम इसे अपने syllabus में सिक्स से बारह क्लास के बच्चों के लिए एज ए टेक्स्ट बुक इसको शामिल करेंगे। इसके बाद हिमाचल प्रदेश ने, फिर कर्नाटक ने, कई राज्यों में ये syllabus में ऐड कर दी गई है, ताकि हमारे जो आगे आने वाली जनरेशन है वो हमारे पुरानी परंपराओं से, पुरानी संस्कृति से जुड़ी रहे और उनको ने, उनके अंदर नैतिक मूल्य स्थापित हो। Thank you for watching my video. Please like and subscribe. अगर ये आपके लिए हेल्पफुल रही हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में यस टाइप कीजिए। Thank you.